अस्सलाम वालेकुम। क्या आप सब भी जब भी मक्के की रोटी बनाते हैं तो वो टूट जाती है या बिखर जाती है या आप उसे सही से बना नहीं पाते हैं? तो ये वीडियो आप सबके लिए है। ये वीडियो देखने के बाद आप पतली पतली रोटी की जैसी फूली फूली मक्के की रोटी बना के तैयार करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे मैंने कैसे बना के तैयार किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, एक कप मैंने पानी लिया है और पानी को गैस पे चढ़ा दिया है। उसको अच्छे से उबाल आ जाने देते हैं। जब उसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा तो एक कप मैंने उस मक्के का आटा शामिल कर देंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद उसको पंद्रह मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट ढकने के बाद उसको आटे के जैसा गूँथ लेंगे और गूँथने के बाद लोई बना लेंगे। एक कप से चार बनेगी। और देखिए मैंने हल्का सा पलेथन लगा के इसको बेल लिया है। बेल के एक एक करके चार मेरा बना है, चारों को बेल के रख लेंगे। फिर तवा गरम करेंगे गैस पे, उसके डाल के मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। देखिए मैं किस तरह से सेक रही हूँ और पतली सी मैंने बनाई है बिल्कुल रोटी की तरह और ये फूल भी रही है। और इसी तरह से सभी को सेक लेंगे और सेक के तैयार कर देखिए दूसरी भी मैंने सेक ली है। इसी तरह से चार रोटी बन के तैयार हुई है और मैं दिखा देती हूँ कितनी पतली और फूली फूली बन के तैयार हुई है और सॉफ्ट भी है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही पतली और फूली फूली मक्के की रोटी बना के तैयार कर लेंगे और आप सबको कोई इसमें बनाने में परेशानी भी नहीं होगी। तो देखा आपने कितना आसान है ना मक्के की रोटी बनाना। जब मैं आटे गूंद रही थी मक्के का और गूँथ के मैंने रखा था उसमें, तो एक चम्मच मैंने तेल भी लास्ट में ऐड किया था, वो सूट नहीं पाया है। आप सब वहाँ तेल भी एक चम्मच लगा के उसको गूँथने के बाद ऊपर से लगा के रख दीजिएगा। फिर पंद्रह मिनट के बाद इसको आप बेल के हल्का पलेथन लगा के रेडी कीजिएगा। देखिए दोनों तरफ से मैं दिखा देती हूँ कितनी फूली और पतली सी रोटी बन के तैयार हुई है। इस तरीके से आप परफेक्ट makka ki roti बना के तैयार कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।